Hello dear students, एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे चैनल Insanis Pro Biology पे। और हमेशा की तरह आज भी हम आपके लिए एक बहुत ही अच्छी न्यूज़ लाए हैं। तो अगर आप IISER Pune में एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपके लिए यहाँ पे एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। IISER Pune के पीएचडी एप्लीकेशन सब स्टार्ट हो चुके हैं। अगर आप एमएससी भी कर रहे हैं और आप फाइनल ईयर में हैं तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, और अगर कंप्लीट हो चुकी है तब तो आप ऑब्वियसली अप्लाई कर ही सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं इनकी इंपॉर्टेंट डेट, क्योंकि कोई भी एग्जाम फॉर्म फिल करते समय हमें डेट्स पता होनी चाहिए। तो ये एप्लीकेशंस आपके ट्वेंटी थर्ड ऑफ जैन से शुरू हो चुके थे और इसका लास्ट डेट है ट्वेंटी फेब। तो आप यहाँ पे देख लीजिए, और शाम के पाँच बजे तक ही है, बारह बजे तक नहीं है, रात के तो पाँच बजे तक ही है बीस तारीख तक। और इसके जो फर्स्ट राउंड ऑफ इंटरव्यू है वो ऑनलाइन मोड होगा और वो उसका भी डेट यहाँ पे दी रखी है कि उनतीस से थर्टी फर्स्ट ऑफ मार्च के बीच में हो सकता है। और जो फाइनल इंटरव्यू होगा वो आपका वहाँ पे ही कैंपस में ही होगा, यानी कि इन पर्सन मोड लिखा हुआ है, और जो कि आपका मई एट या मई नाइन के आसपास होगा। अब क्योंकि हम हमारा चैनल बायोलॉजी से कंसर्न करता है, इसलिए हम आपको इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन बायोलॉजी से रिलेटेड बताते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख लेते हैं। तो इसमें सबसे पहले एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे जो जनरल एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको दे के रखा हुआ है, जितने भी आपको मैं स्क्रीन पे विंडोज दिखा रही हूँ उसके सारे लिंक आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। सबसे पहले यहाँ पे दिया हुआ है कि जो भी आपका कम्युनिकेशन होगा इंस्टीट्यूट से वो मेल के थ्रू ही होगा, और आपको रेगुलर अपडेट्स के लिए या डेट्स, कोई भी इंपॉर्टेंट डेट है या इंटरव्यू लिस्ट है उसके लिए आपको साइट चेक करती रहनी पड़ेगी। और उसी के साथ ही यहाँ पे वही लिखा हुआ है कि अगर आप फाइनल ईयर का एग्जाम नहीं दिया है आपने तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं, बट आफ्टर एडमिशंस आपको एक प्रोविजनल सर्टिफिकेट उनको देना होगा। उस, फिर उसके बाद है कि जो भी एस सी एस टी या ऐसे फिजिकली हैंडीकैप्ड कैंडिडेट्स हैं उनको जो भी लाइक उनका जो कट ऑफ है वो one point two five times होगा जनरल कैटेगरी रैंक के, ये यहाँ पे क्लियरली मेंशन कर रखा है उन्होंने। और उसी के साथ ही जो अलग अलग एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो अलग अलग सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग दिए हुए हैं। तो अगर हम बात करते हैं बायोलॉजी की, तो वो आप यहाँ पे देख सकते हैं किस किस डिसिप्लिन्स में आपको पीएचडी करने का अपॉर्चुनिटी मिल रही है, किसके अंदर मिल रही है वो भी दिया हुआ है, आप साइट पे जाके ज़रूर चेक कर सकते हैं। उसी के साथ ही यहाँ पे अगर आप इसको नीचे स्क्रॉल करेंगे तो एप्लीकेशन क्राइटेरिया दिया हुआ है और उसके बाद फिर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया दिया हुआ है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया में क्या है कि ऑब्वियसली क्योंकि पीएचडी एडमिशंस है तो आपके पास मास्टर्स होना चाहिए, ये डिसिप्लिन्स दे रखे हैं वो आप चेक कर सकते हैं कि आपका डिसिप्लिन इस पे फॉल हो रहा है नहीं हो रहा है, और आपके मिनिमम सिक्सटी परसेंट होने चाहिए एमएससी में।
और उसी के साथ ही आपका जो S C S T P W D candidates है उनको अगर आपका पचपन परसेंट भी है तो भी चलेगा। फिर उसके बाद है यहाँ पे अगर जो मेन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, यानी कि कौन से स्टूडेंट्स अप्लाई कर सकते हैं, ये तो बेसिक हो गया। फिर उसके बाद यहाँ पे जो एग्जाम्स की बात करें तो यानी कि आपका अगर TIFR हुआ हो, यानी कि J G E E B I L S, जो कि आपका TIFR एग्जाम ही होता है, और वो I I S E R Pune will shortlist based on the ranks of the student, यानी कि जो आपका TIFR अभी रिलीज करेगा लिस्ट अपनी, उसके अकॉर्डिंग वो स्टूडेंट सॉर्ट आउट करेंगे या शॉर्ट लिस्ट करेंगे। और अगर मान लीजिए आपका TIFR आपके पास नहीं है तो आपके पास अगर C S I R J R F है, U G C J R F है, D B T I, I C M R या इसी तरह के कोई भी नेशनल आपके पास फेलोशिप है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। और ये सारे जो भी फेलोशिप्स है वो आपके कब तक वैलिड होने चाहिए, अगस्त थर्टी फर्स्ट तक। तो ये आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा कि आपका जो भी जो आपने एग्जाम क्लियर करा है उसका जो वैलिडिटी कब तक है। उसी के साथ ही जिन्हों जिन स्टूडेंट्स ने गेट गेट के लिए अप्लाई करा था और गेट उनका क्वालिफाई हो चुका है, GATE life sciences, chemistry, ecology, evolution, biotechnology, GATE mathematics mathematics, वो ऐसे स्टूडेंट्स भी अप्लाई कर सकते हैं। बट उसका कट ऑफ क्या होगा वो आपको जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो जिन जितने भी स्टूडेंट्स ने अप्लाई करा होगा उसी अकॉर्डिंग बनेगा। और उसके साथ ही यहाँ पे प्रोसीजर दे रखा है कि क्या प्रोसेस होगा एप्लीकेशन का, जैसे कि यहाँ पे आप इसको रीड फर्दर कर सकते हैं। एप्लीकेशन फॉर्म का लिंक भी यहाँ पे दिया हुआ है, आप क्लिक करेंगे तो आपको एप्लीकेशन फॉर्म ओपन होके आ जाएगा। इस तरह से आप अपना एप्लीकेशन कर सकते हैं। और अगर आज का वीडियो हमारा पसंद आया हो और हमारी इन्फॉर्मेशन भी पसंद आई हो तो हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए। तब तक मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care, bye bye and thank you.